राकेश बापट और शमीता शेती का रिष्टा जो है वो तूट चुका है इस तरह की खबरे आई हाराकिन खबरों के आदे साथ जो है ये दोरों स्पोर्ट हुए रैक कार्पिट पर साथ चलते हुए नजर आए लेकिर राकेश बापट ने अब एक बात देही है अब ये बात साथ कर रहे हैं कि उनके और शमीता के रिष्टे के बीच में दरारा जुकी है राकेश ने शमीता शेती को कहा है कि वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है खता कि उन्हों ने ये बात माना कि मानव रिलेशनशिक बहुत स्टोंग जा रहा है लेकिन अभी रिष्टे को मैं कोई नाम नहीं दूँगा उनसे पूछा गया कि आप अपने रिष्टे के किस फेज में हैं तो वो कहते हैं I will not name it a relationship अभी मैं इसे रिष्टे का कोई नाम नहीं दूँगा ये सिरफ और सिरफ एक bond है और मैं अभी उस bond को कोई नाम देना नहीं चाहता ये मैं कहूंगा कि दो लोग है जो एक दूसरे की company को enjoy कर रहे है एक दूसरे को पसंद कर रहे है एक दूसरे की care कर रहे है If you want to name it, it's a name game She is a woman, I really respect लेकिन वो एक ऐसी महिला है जिसको मैं respect करता हूँ तो do you not want to talk about your personal life जब उनसे पूछा गया तो उन्हों ने गा I don't want to talk about it मुझे सच में इस पर बात नहीं करनी If there is any kind of progression people will get to know अगर इसमें हमारा रिष्टा बॉण से आगे कुछ बढ़ा तो मैं पक्का लोगों को बताऊंगा अगर कुछ ऐसी solid चीज होई यानि कि रिष्टा पक्का होता है हम उसको next level पर ले जाने के बारे में सोचते हैं तो मैं पक्का बताऊंगा लेकर मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ तो अब जो है उनसे जब ये पूछा गया तो उन्होंने ये बात साफ कही है कि हम दोनों के बीच में सिरफ एक bonding है जहां दो लोग एक दूसरे की care करते हैं इस्ज़त करते हैं प्यार करते हैं इसके अलावा कुछ भी नहीं है तो कहीं न कहीं क्या ये कहना चाते है राकेश बापड कि फिलहाल वही भी अपने इस bond को थोड़ा समय देना चाते है ये bond ही है ये अभी तक प्यार में गल्फ्रेंड, बॉइफ्रेंड, रिष्ट, पती-पत्नी इस तरह के किसी रिष्टे या टैक के बारे में उन्होंने फिलहाल नहीं सोचा है